दुश्रून मस्कार आप सभी का स्वागत है अचके इस वीडियो में बहुत बिग ब्रेकिंग निउस है यहाँ पर लाश्ट टेम जो आपकी केवीस की परिक्षा हुई थी 2018 में उसमें भी शलैबस बदल गया था और इस बार भी परिक्षा का शलैबस बदल गया है यह खबर आपको सबसे पहले यहाँ पर मिल रही है तो ऐसी ही लेटिस्ट और अथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आन करिएगा बात करी जाएगर यहाँ पर तो पहले 150 कोश्चन आते थे लेकिन अब इसमें कहा जा रहा है दा रिटेन और एक प्रशन का एक नंबर मिलेगा आपको और यहाँ पर यह कहा जा रहा है टाइम आपको कितना मिलेगा 180 मिनट का यानि अब आपका जो पेपर होगा यह तीन घंटे का होगा अब यहाँ पर बात करें नंबर आप कोश्चन की स्लैबस में क्या-क्या बदला हुआ है तो की बात करें तो यहाँ पर पेडागोजी का जो है बढ़ा दिया गया है नई सिक्षानीती को ध्यान में रखते विए पेडागोजी अब साथ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें अंडर स्टैंडिंग द लर्नर 15 क्वेश्चन अंडर स्टैंडिंग टीचिंग लर्नि ठीक है सीरियस कंडिडेट जो है वो भी किसी का कोर्स नोट्स नहीं करी देंगे अभी भी हम कह रहे हैं थोड़ा सा सबर रखिए चीजें हम आपके साथ साजा करेंगे पार्ट फूर्थ में अगर हम जाएं एक यहाँ पर और बहुत बड़ा बदलाव निकल करके आ रहा है यहाँ पर एक टेश्ट होगा जो आपका डेमो टीचिंग होगी 30 माक्स की और 30 माक्स का एंटर्वी होगा वो पहले भी टीचिंग होती थी लेकिन यहाँ पर इन्होंने एड कर दिया है पहले भी टीचिंग एंटर्वी के साथ करा ही जाती थी बात करेंगे यहाँ पर हम व की माद्यम से कैसे आपका चैन होगा इस पर डेटेल वीडियो आएगा श्लैबस की बात करें तो इस पर हमें अलग से वीडियो बना करके आप तक पहुचाएंगे फिलाल इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और इसको हम समझ करके आपको पूरा श्लैबस होते वो आपको हमने सबसे पहले साजा किये ये ओफिशियल पीडियेफ आपके हमारे टेलेग्राम ग्रूप से मिल जाएगा जॉइन करें वंडे एक्जाम श्टडी को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछिएगा